सुप्रभात विद्यार्थियों, मैं आपकी हिंदी की शिक्षिका सलोनी। बच्चों, हमने अपने पिछले लेक्चर में उपसर्ग पढ़ा था। उपसर्ग, ठीक है, आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे प्रत्यय। प्रत्यय क्या होते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रत्यय को हम इंग्लिश में सुफिक्स कहते हैं, ठीक। बच्चों, आज हम सीखेंगे प्रत्यय। प्रत्यय दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रति जमा अय। प्रति का अर्थ हुआ साथ में पर बाद में, अय का मतलब हुआ चलने वाला। तो प्रत्यय का अर्थ है शब्दों के साथ पर बाद में लगने वाला, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि उपसर्ग जो है वो शब्द से पहले लग आते हैं, ठीक है। और जो उपसर्ग होते हैं वह शब्द नहीं होते हैं, वो शब्दांश होते हैं, ठीक है। वैसे ही जो प्रत्यय हैं वो भी शब्द नहीं होते हैं, वो शब्दांश होते हैं। जब ये किसी शब्द के बाद लगते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रत्यय। जो प्रत्यय है वह क्या होते हैं, शब्दांश होते हैं, ठीक है। जो किसी शब्द के बाद जो है जुड़कर उसके अर्थ में, यानी कि जो उसका मूल शब्द है उसमें बदलाव जो है लाते ला देते हैं, ठीक है। आपने ध्यान रखना है जो प्रत्यय हैं वो शब्दांश होते हैं, ठीक है, और जो प्रत्यय हैं वो शब्द के बाद लगते हैं। उपसर्ग मैंने बताया था कि शब्द से पहले आते हैं, ठीक है, और यहाँ पे देखिए फिर अर्थ में बदलाव लाते हैं, यानी कि जब शब्द के बाद प्रत्यय जब हम लगाएंगे तो उस शब्द में एक नया अर्थ मिलेगा, हमें नया बदलाव मिलेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे प्रत्यय की परिभाषा, जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं तथा उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जोड़कर नए शब्दों का जब निर्माण करते हैं तथा उसके अर्थ में जब परिवर्तन ला देते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रत्यय। देखिए जैसे यहाँ पे मैंने उदाहरण दिए कुछ, जैसे बिक, ठीक, बिक में हमने आऊ प्रत्यय लगाया तो बना बिकाऊ, ठीक है। बड़ा में हमने आई प्रत्यय लगाया तो बना बड़ाई। मिल में जब हमने आवट लगाया तो बना मिलावट।
बच्चों, मूल शब्द वे शब्द हैं जो बिना किसी के मेल से बनते हैं तथा उन्हें विभाजित नहीं किया जा सकता। ठीक है, जो शब्दांश मूल शब्द से पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। और जो शब्दांश किसी मूल शब्द के बाद जुड़कर नए शब्द बनाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए, मैंने कुछ उदाहरण और दिए हैं। जैसे हमने मूल शब्द में प्रत्यय जोड़ा, फिर हमें यहाँ पे नया जो है शब्द मिलेगा। यहाँ पे देखिए, इस दुकान में हमने दार प्रत्यय लगाया तो बना दुकानदार। जादू, जादू में हमने गर लगाया तो क्या बना? जादूगर। धन में हमने वान लगाया तो बना धनवान। सफल में हमने ता प्रत्यय लगाया तो बना सफलता। फिर देखिए यहाँ पे घबरा में हमने आहट लगाया तो बना घबराहट। मानव में हमने ऐ लगाया तो बना मानवीय। चुन में हमने आव लगाया तो बना चुनाव। अच्छा में हमने आई लगाया तो यहाँ पे बना अच्छाई। बच्चों, आपको अब समझ आया कि उपसर्ग और प्रत्यय क्या होते हैं? उपसर्ग क्या होते हैं? जो शब्दांश मूल शब्द से पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? उपसर्ग। और जो शब्दांश किसी मूल शब्द के बाद जुड़कर नए शब्द बनाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। धन्यवाद विद्यार्थियों।